आज के इस वीडियो लेसन में हम सीखने वाले हैं एक बहतरीन उठान दिस इस अस्पेशल लॉंग उठान जो की स्लो स्पीड गजल के साथ बचता है सो इन अनच शेपिन से लॉंग गजल उठान प्लेड विट स्लो गजल और ये उस्ताद शेबास खान साथ जी के हाथ से हम लोग सबसे पहले बचते हुए देखते हैं तो यहाँ आपने देखा कितना भेथरीन अंदास का ये उठान है और ये लंबा उठान है बिताब ताब व्युटिफुल तेहाई उस्ताद शाबास खान साब जी ने तो इस वीडियो में बजाय ही है और उस्ताग ताली खाहाँ साब जी ने भी इसी same उठान को भी बजाया है बट मेरे पास उस्ताग शाबाज खाहाँ साब जी का बजाय हुआ वीडियो था तो मैंने आप लोगों के लिए इस वीडियो को साथ में अटाच किया है ताकि आप लोग actual playing format को भी आप देख सकें जिनको मुझसे सीखना है मेरा whatsapp नमबर उपर दिया हुआ है अब हम शुरू करते हैं यहाँ पर बोल जो है बजाने से पहले आपको समझना है कि ठेका कि स्पीड में बज रहा है जो गाने के साथ तो गजल का जो गाना का ठेका होता है वो कैसे बज रहा है और वो कौन से स्पीड का होगा धाग अगर ठेका इस स्पीड का है तो आप आराम से बजा सकते हैं अगर इससे भी थोड़ा काम स्पीड का है ये दो अलग-अलग मैंने आपको ले बताया है जिसमें अलग-अलग बहुत सारे गजल होते हैं इन अगर ले में आपका गजल का ठेका बज रहा है तो पैटर्स को बजाने के बाद आप कैसे उठान को आप बजाएंगे ध्यान से इसको लिखेगा धा धेटे धागे न धाते टे चार फ्रेजेस से शुरू होता है धा धेटे ते अब बजाएंगे थ्री फिंगर से धा धेटे धागे न धाते ते पहले बोल को आप हाथ में बठाईए उसके बाद उसको ले में धालिएगा धा धेटे धागे न धाते यह पहला लाइन होने के बाद जो तो continuation second line है, that is, धेटे धाग, धेटे धाग, तुन्ना कीना, तो second line में धेटे धाग दो बार बजाए जाता है, धेटे धाग, धेटे धाग, तुन्ना कीना, धा, धेटे धाग, धेटे धाग, तुन्ना कीना, यहां तक हमारा 8 मात्रा होता है, कहरवा 8 मात्रे का है, यह एक पल् फिर्व करना है उल्टा थेटे थाग, फिर्टे दाग, फिर्टे दाग दो ले उसके बार फिर्ट नाखीन, भी होगा पिजाएंगे आपको हलका सा बाया प्रीचर देना है, बहुत फ्लैट लगेगा अगर आप प्रेशर busy देंगे, फिर्टे थाग, फिर्टे थाग इसा अब इसको इतना ही part आप आप डाग जयाँ होता है सीधा जाता है उल्टा तेटे भा ये धीधे नाटी फिर ये हुआ हमारा धा कापार इसके बाद आता है हमारा ताका पार बोल है ता टके ना ता टेटे तसा थृड लाइए यहां पर जिस तरह कि से हमने धा का पार्ट में किया था अब धा के जगा में हम ता करेंगे। लेफ्ट हैंड को उपन साउंग नहीं बजाएंगे वो भो जाएगा। सीधर ते ते ughते हम उटा ते ता के न ते उसके बाद आता है जैसे दा में था धेटे धागे धेटे धागे यहाँ पर हैं करें तीठेट्यां तीठे नहीं अब शुर्णनौ इंज़ में चूर्ण में आपके चूर्ण धॉध्य तार गुंपर्ण दब्रक्रियम मतणूर्ण दो चार लाइन होता है अब इसको थेका के साथ दो बर पर थेका बजा और करके फिर किस तरी की से किสपीड में आपको उठाको बजानाए वो बताता हूं यह आपको और जिस पीड में आप थेका बजा रहे थें उससे डबल स्पीड में बजे अगे यह सिरह एक बार बजेगा पूरा चीज ऐक बजयेगा बजने लोग में तैना नहीं एक बज़ाया फिर ठहने गये दूसरी बार दम ढद औन नहीं अब यह नरों जान बजा रहें बोट इन फ stewart के बीच में हमारे पास दो स्पेसेज होते हैं जहां पर गैप आता है नॉर्मल गैप बड़ उसको भर के बजाना है जो जो गैप का पाठ है उसको तेटे-टे से भरना है जैसे और इसी तरीके से उस्ताद अगर आप सीधा बजाने से तेटे-टे-टे अगर आप सीधा बजाते हैं इंडेक्स फिंगर रेडी हो रहता है अगें अगला लाइन का धा बजाने के लिए यह सिर्फ समझाने के लिए एकदम मैंने स्लो स्पीड में इसको एक्स्पेंग किया है बजेगा उसी स्पीड में जिस स्पीड में आपने उठान को शुरू किया था जब अप टेटेटे को बजाये तो उसमें थोड़ा सा प्रेशर देना because that is a little significant sound which is differentiating the first line of the लेती हाई फ्रम दे सेकेंड लाइन अगें दे सेकेंड लाइन फ्रॉम दे थर्ड लाइन उमीद करता हूं यह पूरा आपको बहुत आसानी से समझ में आ रहा है अब इसको हम लोग एक बार हलका सा एक लहरे के साथ करेंगे तो यह था बहतरीन लॉंग गजल उठान जो कि स्लो गजल ठेके के साथ बचता है उसका कम्प्लीट डीटेल्ड एक्स्प्लेनेशन उमीद करता हूं यह आप लोग बहुत आराम से बजा लेंगे और जो पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं जरूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि ऐसे ही बहतरीन लेसंस मैं आप लोग के लिए हर हफ़ते लाता हूं और आगे भी लाओंगा जो मुझसे सीखना चाहते हैं मेरा वाट्साप नंबर उपर दिया हूआ है। यू के मैसेज में मैं वाट्साप एंड कनेक्ट वित मी और यू साथ यूर तबला लेसंस 50% discounted fees में तान के लिए अजयता है। तान के लिए अजयता है। आप लेसे लिए अजयता है। टिर दो सुनारे है। झाओ